नमस्ते साथियों, आज के वीडियो में मैं आपसे चर्चा करूंगा gsm. ये हर fabric का एक gsm होता है। gsm का मतलब होता है grams per square meter, यानी कि एक स्क्वायर मीटर में कपड़े का कितने ग्राम वजन है। इसके लिए एक वीडियो मैंने पहले भी डाल रखा है कि कपड़े का gsm kaise Jane. इसके बाद मैंने एक वीडियो और डाला था। दोनों ही वीडियोस के लिंक मैं आज के इस वीडियो में शेयर कर रहा हूँ। यदि आपको और अधिक स्पष्टीकरण चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर उन वीडियोस को पुनः देख सकते हैं। आज ये पुनः gsm पर वीडियो बनाने का मेरा जो प्रयास है उसकी एक वजह है। मेरे एक मित्र का फ़ोन आया कि मैंने पूरे gsm का कपड़ा मेरे सप्लायर को भेजा, उसके बावजूद वो कपड़ा रखने से इनकार कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कपड़े का gsm बराबर है, मगर जो fabric मैंने आपसे मांगा वो fabric नहीं है। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि इस समस्या का समाधान क्या हो। तो जब तह में गए इस बात के मैं, तो जो सप्लायर थे, जिन्होंने मेरे यूट्यूबर, जो मेरे दर्शक हैं यूट्यूब पर, उनको जो सप्लाई के लिए ऑर्डर दिया था, उनके पास जो कपड़ा आया था वो कपड़ा था फोर्टीज़ काउंट का, यानी वार्प में भी फोर्टी काउंट लगा हुआ था और वेफ्ट में भी फोर्टी काउंट लगा हुआ था। और उन्हें जो आगे सप्लाई करनी थी वो इसी आधार पर करनी थी, फोर्टीज़ काउंट का बना हुआ कपड़ा हो। मगर खरीदी देते वक्त उन्होंने अपने सप्लायर को यह स्पष्ट नहीं किया कि उन्हें फोर्टी बाई फोर्टी काउंट का कपड़ा चाहिए। उन्होंने एक ऐसे सप्लायर को फ़ोन करके अपना ऑर्डर की पूर्ति करवानी चाहिए जो अपना कपड़ा ट्वेंटी बाई ट्वेंटी या ट्वेंटी बाई ट्वेंटी थ्री या फोर्टीन बाई ट्वेंटी थ्री काउंट में अपना कपड़ा बनाते हैं। अब gsm का मतलब हुआ कि gram per square meter, तो उन्होंने उतने ही ग्राम का कपड़ा उनको दे दिया। अब उनकी जो रिक्वायरमेंट थी फोर्टीज़ में थी, इन्होंने ट्वेंटीज़ का कपड़ा दे दिया, तो झगड़ा पड़ना बिल्कुल स्वाभाविक था। इसलिए भविष्य में आप जब कभी भी कोई भी ऐसा सौदा करें जिसमें आपका बायर आपको केवल gram per square meter यानी कपड़े का gsm बताएं, तो आंख मूंद कर उसको फॉलो नहीं करें। आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि उसका fabric किस काउंट में बना है, कितने reed peek में बना है। बहुत महत्वपूर्ण, आप इसे पुनः सुनिए, किस काउंट में बना है, कितने reed peek में बना है। यानी केवल gsm पर्याप्त नहीं होता है, कपड़े का काउंट भी उसमें काउंट होता है और कपड़े का जो reed peek है, रीड और पीक के बारे में मेरा एक वीडियो है यूट्यूब पर, आप चाहें तो टेक्सटाइल विद BAHETI G चैनल को यदि सर्च करेंगे तो उसमें एक वीडियो जो है इस पर भी मिल जाएगा। वैसे मैं शीघ्र ही reed peek पे एक और वीडियो बनाने वाला हूँ। तो इसके अंदर सप्लायर से जब हमको सप्लाई के लिए ऑर्डर मिले तो ये भी पूछ लेना चाहिए कि उसे कितने विड्थ का कपड़ा चाहिए। यदि मान लो उसको 63 इंच का विड्थ का कपड़ा चाहिए और आपने उसको 90 इंच विड्थ का उसी gsm का कपड़ा दे दिया तो उसमें उसके कपड़े के वेस्टेज होने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है। ऐसे में आपको जब भी कभी आप ऑर्डर लें gsm के आधार पर तो अपने जो जो बंदा आपको ऑर्डर दे रहा है उससे आप ये जानकारी करें कि उसे किस काउंट में माल चाहिए, किस reed peek का चाहिए और किस विड्थ पर चाहिए, ताकि भविष्य में किसी भी तरह का कोई विवाद आप दोनों के बीच में ना हो, कपड़ा जो है आपका शीघ्र से शीघ्र पास हो जाए और उसका पेमेंट आपको मिल जाए। इन्हीं भावनाओं के साथ मैंने आज का ये वीडियो बनाया है। आशा आपको मेरी बात समझ में आई होगी। मैं पुनः निवेदन करूं, केवल gsm के आधार पर किसी को कपड़ा सप्लाई न करें, नहीं gsm के आधार पर किसी को कपड़े का ऑर्डर दें। सबसे पहले यह सुनिश्चित करें कि वो कपड़ा आप किस काउंट में चाहते हैं और कितने reed peek में चाहते हैं। और हाँ, एक बात और, आजकल कपड़ा बिना साइजिंग के बनता नहीं है। यूँ समझो कि कपड़ा बिना साइजिंग के बहुत कम ऐसा कपड़ा होते हैं जो बिना साइजिंग के बन जाते हैं। स्पेशली कोर्स काउंट के जो कपड़े होते हैं वह बिना साइजिंग के बन जाते हैं, वरना उस पर साइजिंग करना ज़रूरी होता है। तो आप ये मानकर चलिए कि उसका जो gsm है वो एक्चुअल yarn का हो, साइजिंग का वेट उसमें अलग रख कर चलें, क्योंकि साइजिंग का जो वेट है या साइजिंग पे जो मेल, माल मटेरियल yarn पे लगाया जाता है वो अल्टीमेटली वॉश में निकल जाता है। तो ये सारी बातें क्लियर करने के बाद यदि आप सौदा करेंगे तो आपको किसी भी तरह का कोई व्यापार में व्यवधान नहीं होगा और आपका व्यापार सुरक्षित तरीके से, संतुलित तरीके से चलता रहेगा। इन्हीं भावना के साथ यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो साथियों, सबसे अंत में निवेदन कर रहा हूँ, पहले मतलब की बात की, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें और एक गुजारिश और, वीडियो को अधिकाधिक शेयर करें। धन्यवाद। फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ।